ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। ये वीडियो मनोकामना पूर्ति के लिए है और उससे भी बड़ी बात ये है कि ये उपाय आपको माता अशोक सुंदरी के ऊपर करना है, सात बार जल समर्पित करना है। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से बताऊंगा, बस एक चीज़ का ध्यान रखना है, बहुत ही ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा क्योंकि इसको करने का एक तरीका है, एक माध्यम है। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। चलो बताते हैं कैसे करना है इस पूरे उपाय को। आपको सबसे पहले बता दूँ कि जब भी आप किसी भी विषम परिस्थिति में हो, जब भी आपको लगे कि मेरे विश पूरी नहीं हो रही है, तब आप इस उपाय को कर सकते हैं, ठीक है। क्या करना होगा, इस तरीके से आपको तांबे का लोटा लेना है, ठीक है। मात्र एक ही लोटा आपको तांबे का लेना होगा और इसमें आपको अपने घर से जल को भर करके ले जाना है, ठीक है। लेके पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास, ठीक है। उसके उसके साथ ही साथ आपको जरूरत होगी इस तरीके से बहुत ही प्यारी सी बेलपत्र की, ठीक है। वो बेलपत्र कहीं से कटा फिटा हुआ ना हो। अब उस एक बेलपत्र को आपको माता अशोक सुंदरी की जगह पे समर्पित करना होगा, ठीक है। कैसे समर्पित करना है कि जो डंडी का भाग होगा वो बाहर की तरफ होना चाहिए और जो पत्ती होगी वो महादेव की साइड होगी, जैसा कि स्क्रीन पर दिख रहा है, बिल्कुल सीधा सीधा आपको रख देना है, ठीक है। अब आपके हाथ में जो एक लोटा तांबे के लोटे से जल लेना है उसको समर्पित करना होगा। वहीं पर माता आपको समर्पित करना होगा उसी बेलपत्र की जो बड़ी वाली पत्ती होती है ना, जो आगे की पत्तियां होती हैं बड़ी वाली, उसी बड़ी वाली पत्ती पे ऊपर आपको समर्पित करना होगा। कैसे समर्पित करना है, देखो, जो आप अपने साथ एक लोटा तांबे के लोटे में जल लेके गए हो ना, उसी से सात बार, जैसे वो जल को बदलना नहीं है आपको, उसी जल में से सात बार, जैसे एक बार गिराया थोड़ा सा श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, थोड़ा सा गिराया श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, थोड़ा सा गिराया श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, इसी तरीके से सात बार उस बड़ी वाली बेलपत्र के ऊपर, बड़े वाले पत्ते के ऊपर बेलपत्र के आपको समर्पित करना होगा, ठीक है। अभी उस जल को पूरा समर्पित मत करना, सात बार समर्पित करने के बाद थोड़ा सा जल उस कलश में बचा लेना और उसी थोड़े से जल को बचा करके तीन बार आपको महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना होगा। जैसे सात बार आपने श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, इसी तरीके से सात बार जल समर्पित किया उसी कलश के जल से मा, माता अशोक सुंदरी की जगह पे। अब जो थोड़ा सा जल उसमें बचा लेना लास्ट में, और उसी जल बचे हुए जल को तीन बार महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना होगा श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए। साथ ही साथ आपको अपनी कामना महादेव से कह देनी है। देखो ये उपाय थोड़ा सा डिफिकल्ट है, थोड़ा सा कठिन है, एक बार और समझ लो बहुत ध्यान से। देखो थोड़ा कलर चेंज करके समझाता हूँ। जैसे कलश में जो जल है आपके ना, उस कलश, उसी कलश में से सात बार जल, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार, सात बार, सात बार समर्पित करना, थोड़ा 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 करके समर्पित करना, और उसी कलश में थोड़ा सा जल बचा लेना और उसको फिर तीन बार महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है। आपको पानी बदलना नहीं है, जो जल आप अपने घर से लेके गए हो उसी में से आपको सात बार माता अशोक सुंदरी की जगह पे और तीन बार आपको महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है। यकीन मानिए जो इस उपाय को करता है उसकी विश, उसकी मनोकामना बहुत जल्दी पूरी होती है। मैंने तो कोशिश की अपनी तरफ से बहुत अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, कुछ पूछना हो नहीं समझ में आया नीचे कमेंट में पूछें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।